प्रशान्द भारती रूबरू में आप सबका स्वागत करता है। ग्लैमर वर्ल्ड चमक दमक की एक अनोखी दुनिया, लोगों को अपनी तरफ आकरशित करने, लुभाने के लिए अपनी एक खास पैचान रगती है। मगर इधर कुछ महीनों से चमक की दुनिया पर मौत का शेकंजा कस्ता जा रहा है। इस वर्ल्ड से जुड़ी कुछ नामी गिरामी हस्तियों की लगातार हो रही हत्याओं के सिलसिले से आज पूरा देश सक्ते में है। इन हत्याओं को अंजाम देने वालों पर कानून की भी कोई खास पकट दिखाई नहीं दे रही है। तिली के एक होटल में एक मॉटल मनीशा लाल के साथ एक शक्स ने छेड़ छाड़ की। मनीशा के विरोध करने के बाद नशे में फिर उस शक्स ने उसे गोली मारती है। और इस कत्री को अंजाम देने वाला राजनीती से जुड़े एक शक्स का बेटा था। कहा जाता है कि ये वार्दात एक तरफा प्यार का नतिजा है। कि ये काली जैसी चार्ण। कि ये गोरे गोरे का ये तीखी तीखी नजरें ये हिरनी जैसी चार्ण। देखा जो तुझे जानम हुआ है बूरा हाँ ये काली काली आखें। कि ये कपी इत तीखी तीखी थे नजरेंे जैसी चार्ण। आओ को प्रोड़ क着 है। कि गोरे जबादक खाची तुझे थाओ कि अधिति भतनागत एक मशूर जोनिलिस्ट जिसने ब्रश्चाचार और वोराईयों के खिलाफ एक लड़ाई छेड़ रखी नतीजा कई राज्यातिक हस्तियां उसकी दुश्मन बन गई और एक जिस्टी दिन अधिति के घर में घुसकर कुछ लोगों ने उसे मौत के घाट तौर दिया दिल्ली का एक पांच सितारा होटल, ग्लैमर की दुनिया से जुड़ा एक नाम, शालिनी सिंग इसे भी बेरहमी से मौक के घाट उतार दिया गया, और यहां भी नाम उचला एक बहुत बड़े नेता के बेटे का हाल फिलाल हमने इस नेता का नाम एक बहुत बड़े घोटाले से जुड़ा देखा है और सूत्र कहते हैं कि शालिनी को इस नेता के बारे में ज़रूरत से ज़्यादा जानकारी थी अंकिता त्रिपाथी मशूर कव्यत्री एक बड़े राजनीता के साथ प्रेम संबन्द एक दिन अंकिता को उसी के घर में बेरहे में से मार दिया गया घटना के बाद जाच से ये बात भी सामने आई कि अंकिता उस शक्स के बच्चे की मा बनने वाले थी कर दो और इस कड़ी में एक नाम और जुड़ गया पत्रकार अंजली मुखर जी का इस हत्या के साथ जन हित पार्टी के नेता रमाकांथ मालविय जी के नाम भी जोड़ा जा रहा है आज रूबरु प्रोग्राम में हमारे साथ रमाकांथ मालविय इसके बारे में क्या कह सकता हूं कि नाम जोडने का किसी कभी नाम जोड़ सकते हैं कोई पूलिस थोड़ा पकड़ती है लोग तंतर का जमाना है सब को बोलने की आजादी है कि फिलहाल इस मामले में मैं चुप ही रहूं तो ठीक होगा अगर आपको ऐसा नहीं लगता कि आपक कुछ हाथ नहीं आएगा इनके ये लोग एक इमांदार और सच्चे पतरकार की मौत का राजनेतिक फाइदा उठाना चाहते हैं वैसे ही जैसे आप लोग स्टिंग ओपरेशन करके अपने चैनल की टी आरपी बढ़ाके फाइदा उठाना चाहते हैं वैसे ही ये राजनेति पार्टियां इसकी मौत का फाइदा उठाना चाहती है मुझे दुख है इस बात का बहुत अफसोस है मुझे आपके कहने का मतलब है कि आपको बदनाम करने की साधिश है बिलकुल परसर आपकी पार्टी में और भी तो मेंबर्स हैं सिर्फ आप ही का नाम क्यों जोड़ा ज भागने के लिए करते हैं नहीं ऐसा नहीं है पुलिस कर रही है सच्चा ही सामने आ जाएगी और जनता को सब पता चल जाएगा अच्छा यह बताए आने वाले एलेक्शन में आपको इस बात से कितना फर्क पड़ सकता है इससे बचने के लिए आपने क्या तोड़ निकाला है कि मुझे इस बात का कोई फेक्ट नहीं होने वाला कि जनता का विश्वास मेरे साथ है और अपने पुलिटिकल केरियर में इस तरह की कई नौटंकियां जहली है मैंने है ओके रमाकांजी हमें यह चर्चा यहीं खत्म करनी पड़ेगी क्यूंकि हमारे प्रोग्राम का समय किये आशा करता हूँ आपको मिले रूबरू में शामिल होने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद शुक्रिया रूबरू में हमसे रूबरू हो रहे ते राजनेता रमाकांत मालविया जी जिनका नाम अंजली मुखर जी के साथ जोड़ा जा रहा है जिसे वह पूरी आप से लिएता हूँ विदा आप देखते रहें रेयारिटी ओनलाइन लाइन लीज जैंटलमेन आप नेक्स कंटेस्टेस्टन नाबर थार्टी वान थांक यू yeah beauty आपी नजर में क्या है beauty मेरी नजर में इंस़ान FREE फ्राइब विश्व्त है च्राइब लेकिन इसमें जद्धा ज़रुरूरी हैं अंदर से खुबशूरत होना आप शांथ हैं अप अच्छा सोचते हैं अपने बारे में दूसरों के के बारे में आप पॉजिटिव हैं आप में विश्वास है आप भावख हैं और इन सब से बढ़कर आप दूसरों की कदर भी करते हैं यह सब कॉलिटी आपको और भी खुबसुरत बनाती है थाइंक यू एक औरत होने के नाते आप आज की सोसाइटी में एक औरत को कहां देख सफलता और योगिता के आधार पर मैं कोई फरक नहीं देखती ऐसा मेरा विश्वास है अगर आप ये कंट्रेस्ट लूज करती हैं तो कैसा लगेगा आपको उसके लिए मैंने सोचा ही नहीं क्योंकि ऐसा हो सकता है मन में ऐसा विचार आया ही नहीं तैंक यू अजया है And the winner is Contestant Nr. 31 Miss Kiran Talreja दिश्चेना था निभी निभी नो एक देना था यह दो कि अपैर। प्रोब्रो में दिखाएगे उनके पुछी किसका हाथ इस हो यह सुनने में आया है कि आपको रूब्रो प्रोग्राम बंद करने के लिए धंकिया मिल रही है जी सही बात तो क्या आप इसे बंद करेंगे जी नहीं बिल्कुल नहीं इन हत्याओं के पीछे जो शक्स है क्या आप उतारेंगे हमारी कोशिश यह हमारी हमारे चैनल की हमारे प्रोग्राम की कोशिश यह कि इन सब लोगों को हम बेपर्दा करें बेनकाब करें जिनका इन हत्याकांड़ों से कोई भी लिंक है इसलिए मेरी कोशिश ही रहती है आज ज़नलिस्ट टीवी मीडिया बहुत प अरे मेर मतलब आप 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 इसलिए तो अब देखिए हमारा काम दूसरों से इतना अलग है कि हमें दूसरों से जादा चौकनना दूसरों से जादा होश में रहने के ज़रूरत होती है और वैसे भी मेरा मानना है कि जिन्दगी में अपने आप इतना नशा है जिससे मैं भरपूर एंजॉय करता हूँ अब ये विस्की वगरा पी कर इस नशे की खुमारी को मैं तोना नहीं चाहता बात तो आपने अच्छी की वाकिए बात तो है किरन राइट? किरन जी बाते करना मेरा पेशा है बात से बात निकालता हूँ बातों की खाता हूँ ये तो बहुत मुश्किल की बात है सामने वाले को कैसे पता चलेगा कि आप कौन सी बात दिल से कर रहे हैं और कौन सी उपर से अब ये प्राबलम तो सामने वाले की हुई ना सामने वाले को भी मौका देना चाहिए थोड़ा एक्सराइस करने का अब आप से मिलने के बाद मुझे लग रहा है कि रहां पर आपके सामने कोई नेटिका होगा नहीं ये बात कोई और कहता तो शायद इतनी खासना होती ये बात आपने कही तो बहुत खास लगी ये देविव वाले के साथ तो ओम लुट में खेंक तो जो हां जो आापके साथ शूआ मामा किरन मामे जीत कई गॉद आइन ममा प्लिब समस्प्रेट थे Dadi, I won! I won, Daddy, I won! I really won, Daddy. मैं आपको फोन करूं तुम इधर बैठो मुझे तुमसे बात करनी है कि वोरे जितनों मा कि क्या हुआ मा कि कल रात तुम कुछ ज्याद ही नशे में थी तुम से ठीक से चला भी नहीं जा रहा था कि टारी की याद आ रही थी इस नाम को अपनी कमजोरी चुपाने के लिए इस्तेमाल करना बंद करो तुम अच्छी तरह से जानती हो इस नाम के जि किसे मुझे दिल दुखता है आपका अगर इस नाम से इतना ही गहरा रिष्टा था तो अलग क्यों हुए इस बारे में मैं तुम से कोई बहस नहीं करना चाहती बहस मैं भी नहीं कर रही है दोनों में से गलत चाहिए जो भी रहा हो मगर यह डिसिशन लेने से पहले मेरे बा अगम गलोग यह यह जपिए भी एज प्लीजे शना है जव प्रशान भार्ती रूबरु में आप सब का स्वागत करता है लामर वर्ड्वार्ट रूग्डल्ल्स लोओंग टुर्स प्रसांदबर्द्धर्ण का लिए इक आगले बार रा है के दुछल्स मिस्टर प्रिशांत प्रिशांत जी मैं ओ हो मिस्स किरन तल्रीजा जी आपने कैसे पैचाना कि मैं देखिए कुछ लोगों की आवाज इतनी खुबसूरत होती है कि इंसान एक बार सुन ले तो भुला नहीं सकता और कुछ लोगों के चेहरे हैं कि एक बार देख लिया जाए आप में दोनों को संगम है पर सवाल है कि आपके उम्ही को एक मिनिंग दे देते हैं आप मेरे आफेस में आज आजाए आप ना बोलना चाहेंगी तो भी नहीं बोल पाएंगी अच्छ आपको बिल्डिंग तो पता है ने मेरी वोर नीचे कुछ फंक्शन है तो आपको पार आप किरन माडम है जी आई ये थैंक यू आप किरन जी जी आई ये! Ms. Mumbai! वाँ! किरन मिश्राओ करन? ये, I am Raman, please come. ध्यू मैं, please have a seat ma'am. ये रामन, please come. ये, मैं. I just had coffee, thank you. Okay ma'am. हुआ है हाँ है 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 किरन जी आपको इंदार कर रहा है इस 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 पर बोरती है नहीं होई नो नो नाट एल मैं तो बस आपके यह क्यावन को देख रही थी है कि हर चीज कुछ कह रही है बहुत अच्छी फीलिंग्स हैं यहां पर थांक यू इंसान कि आसपास की चीजें उसे अफे इसलिए मेरी कोशिछ रहती है कि वो चीजे जो मुझे प्रेड़ना दें, उर्जा दें, मेरी आसपास रहे और इस कोशिछ की अगली कड़ी आप है ठीक है? रड़ी तो लूंच? ओ यहाँ लोगाँ लोगाँ तक यह वहाँ वहाँ आप लूंच पीवल रड़ी तो लूंच पीज़ कोशिए प्रेड़ना थिए यहाँ की बेस्टिष एशेट है जी जी मैं लेती हूँ प्रीज़ तो किरन जी आप यहाँ जी आप यह आप मिस और जी के संबोधन से बाहर निकलाएं मुझे बड़ी मुश्किल हो रही है ऐसा लग रहा है कि कैमरा लगा हुआ है और मैं आपका इंट्वी ले रहा हूँ तो मैं आपको सर्फ किरन बोल सकता हूँ शूर थैंक यू किरन भविश्य मैं क्या करना चाहती हूँ एनी फ्यूच प्लान कुछ प्लान तो नहीं किया पर सोचा जरूर है मैं समझती हूँ कि आगे जो होना ना होना रहना इसी फील में मैंने अपना पोर्फोलिय तो भेजा है जागे तो मिस इंडिया जीतने का है जीती तो ग्रेट नहीं तो प्राम तो है जिन्दगी निकल जाएगी बिल्कुल गलत तुम्हें इस तरह से बिल्कुल नहीं सोचना चाहिए और खासकर प्रशान भारती के दोस्तों को तो बिल्कुल नहीं मिस इंडिया बनना है तो बनना है देखो क्या है ना एक परसेंट डाउट भी हन्रिट परसेंट एफ़र्ट को फेल कर सकता है तुम अपना निशाना सर्फ टागेट पर रखो और पूरे कॉन्फिदेंस पूरे एफ़र्ट के साथ अटाइक करो फेल होने का सवाल ही नहीं है मैंने अपने जीवन में भी सब कुछ ऐसे ही पाया है सच आपकी बात उसे बहुत कॉन्फिटेंस मिलता है मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं तुमसे उम्र में बहुत बड़ा हूँ और तुम्हारे सर पे हाथ रख के आशिरवात देना पड़ेगा वीजेई भाव अब देखते हैं क्या होता है अब देखते हैं इसे भी ज्यादा जरूरी है अंदर से खुबसूरत होना आप शान्त है आप अच्छा सोचते हैं अपने बारे में दूसरों कि बारे में आप पॉजिटिव हैं आपका इंट्रवीव देख रहा था आप भावोख हैं और इन सब से बढ़कर आप दूसरों कि क्या वात है बहुत अच्छा बोलती हैं आप ये सब कॉलिटीज आपको और की खुशूरत बनाती हैं नहीं नहीं कुंग्राटिलेशन्स वंस अगें यूव ड़न वेल अच्छा सुनो आज रात दस बजे होटल निंक में तुम मेरे साथ डिनर कर रहे हो अब ये बताओ मैं तुम्हें पिक अप करने हो कि तुम खुद पहुंचाओगे दिनर कथ खुशी में भाई अच्छा मैं बताती हूँ इस सप्राइज आप स्यू दैबाई ओके आप अच्छा मैंने कहा था ना तुम जो चाहती हूँ वह पाके रहोगी आज कॉंटेस में इंट्री हो गई है कल विना भी हो जाओगी प्रशांथ यह सप्राइश में देने वाली थी बताओ तुम्हें कैसे पता कम आँ टेल मी टेल मी देखिए हम उन दोस्तों में से नहीं है कि एक टेबल पर मिले तो एक दूसरे का हालचाल पूछ लिया और जब यहां से अलग हुए तो अपने अपनी दुन्या में हम अपने दोस्तों की खवर रखते हैं उनकी खुशियां उनकी मुश्किलों की जानकारी रखते हैं मसलन आपका सूप ठंडा हो रहा है प्रशांद तुम भी ना मैंने तुम जैसे इंसान आज तक नहीं देखा है देखते भी कैसे क्योंकि हम जैसे नमूने उपर वाले ने सिर्फ दो बनाए हैं एक मैं हूँ और दूसरे दूसरे मेने डाड़ी छोड़ो फिर कभी बात करेंगे नहीं प्रशांद आई रेली वाण नो पिता जी अब रहे नहीं मा भी कुछ और से पहले चल बसी है मुझे अफसोसने जबाब का है कि मैं उनकी सेवा नहीं कर सका मैं उन्हें यहां लाना चाहता था पर वो गाहों छोड़ने को तैयार ही नहीं दर असल गाहों का जो कॉंस किया तैयार कर दिया मैंने मैं भी ना किया सोच रहा हूं मेरे सामने सिंपल साधान से किरन तल्रेजा बैठी है अब कल कोई मिस इंडिया बनेगी तो मेरे लिए कितनी डिफिकल्ट हो जाएगी मिस इंडिया का ताज पहनने के बाद तुम्हारी जंदगी बिल्कुल बदल जाएगी मीडिया इवेंट्स चैरिटी शोउस वर्ल टॉर तब होगा ये कि मेरे जासा साधारन सा जेनलिस्ट कहीं कोने में चुपचाप खड़ा होगा और तुम शुराब प्रशांद आम सॉर मगर तुम क्या समझते हो तोस्ती कमतलब सिर्थ तुम ही जानते हो अरे इंसान अपनी फील में जितना भी आगे बढ़ जाया लेकिन अपने दोस्तों के लिए तो वही रहता है ना जो पहले था बलकि मेरे हिसाब से इस वेरी इंपॉर्टन की सफलता पाने के बाद अपने असली दोस्त उनके आसपास होने चाहिए और तुम्हारा सूप थंडा हो रहे है थैंक यू क्या सोच रहे हो कि तुम से मिलने के पहले जिंदगी तो थी लेकिन अब कुछ कर दो हुआ है झाले क die दो रहे हो कुछ क्यू दो मैं बेंके इंगी फैकल ओरलने के चत्व शोस्त-उब दो समया हुआ। कर दो, मुझन दो जो, जैया है क्योंके आटाया जार्ग हा यारागी है कर दो हम परागा त हम घए रखर रहे हैं कर दो, आटाहिए, भी आप नटित का जाट रहे हैं क्वारा रखक रहे हैं यहाँ तपर कुझ सबस्क्राइब भी शिर्वीज हो प्लेज होना कर अधिन आपना के रहता है कि अधिन के सब्सक्राइब हो रहा प्रषाई मैं है कर दो थे यहां पूर्श एस दो जा जबता कवीजिक जण कि अंध हो कि एंगिश बाओ अलगाना कर दा मारी आज रखिया है अच्छा सुनो मैंने यूही फोन नहीं किया है हां मैं एक दिन के लिए बैंगलोर जा रहा हूं तुम शाम को घर चलिया ना कॉफी पीते हैं हां मैं सवरूर आउंगी जल्दी आना मुझे फ्लाइट पगड़नी है ओके पाइज घर तो बहुत खूबसूरत बनाया तुमने तुमसे जादा खूबसूरत नहीं है एक्स्क्यूज में अच्छाइट में आज आत को इतने शॉर्ट नोटिस पर हां आप आ रही है ना जीव क्या यह मिस्टर कुक्रेजा की पार्टी है बिल्कुल सही पहचाना अच्छा मैं सहरूर आऊंगी अफकोस थैंक्यू मैटम थैंक्यू बाए प्रिशांद मेरे साथ पारी पर चलो ना फ्लीज किरन मेरी डेड़ घंटे में बैंगलोर के लिए फ्लाइट है मैं नहीं चल सकता हूं तो क्या हुआ पोस्पोन कर दो किरन मेरे जाना बहुत जरूरी है तु उचाई पर पहुशना मकसद तो होना चाहिए मगर ख्याल रहे इसके लिए कभी गिरना ना पड़े अगर प्रिशन वर्ड के गॉड़ फादर बहुत सी इवेंड मैंजमेंट कंपनी इनकी बज़ा से चल रही है यह हमारे आज के खास गेस्ट है प्लीज टेक्रिग किर विए आज्ये लिए। होफिएग खाना प्लीज पूर्टक्वर प्रेया थार रही जोनैंग प्लीजिए प्ले भूई है क्या सुग्स करते खा एप्ले ना होद लोग तो है जो क्या आपोर यह इट्सम आर रहा है ऑ広 विच साले Patriot आप कॉंटेस्ट को लेके काफी 10 से कि रंजी है फिर मत कीजिए ताज इसी सर पर बंदेगा हमने कह दिया हम ने कह दिया हम जो हो गया मगर मेरी एक बात याद रखना पर उचाई पर पहुशना मकसद तो होना चाहिए मगर ख्याल रहें इसके लिए कभी गिरना ना पड़े excuse me mr. कुक्रेजा mr. कुक्रेटा याब क्या कर रहे हैं I'm sorry कि रंजी क्या हुआ miss कि रंजी खफा हो गई तो बैठे आप बैठे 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 प्लीस लीज विज उव आप समझा रही है mr. जो आप संचार नारण रूलोग मिस्टर अप्रदीप नारंग क्या हु रहा हाँ वाई बारती साब किसकी जिंदगी बना रहे हो आप अब क्या कहें आप से आप जैसे ग्रेट शक्स कोई क्या कहें पैसे कल रात में जो रंग उचाला आपने पार्टी में उसके छीटे जिस शक्स पर पड़े हैं वो इस वक्त मेरे सामने मेरे ओफिस में बैठी है मिस किरन को ऐसे इवेंट्स के क्रियेटर्स और स्पॉंसर्स का अपना कोई करेक्टर है कि नहीं है वह सोचते हैं कि लड़कियों को सपने दिखा कर कुछ भी कर सकते हैं उनके साथ नहीं अभी कुछ हुआ नहीं मैं कुछ करने पर आऊंगा ना तो बहुत भारी पड़ेगा आपको आपको और उन सब लोगों को जो रात के वक्त शराफत का मुखोटा उतार के अपनी जात पर उतर आते हैं आप आप इतना गुसारा किए ना यू शट अप और रिमेंबर हो यू टॉकिंटू प्रशांथ भारती है मेरा नाम और यह कुक्रेजा है कौन क्या बेशता क्या है समझता क्या आपने आपको एक्सपोस कर दूंगा ना साले को तो शेर भर में चैरा चिपाता फेरेगा उस तेक दो फून अलो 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 अ ब्राइख कर दो यह कुरिया में जी अब भीजी नारंग प्राहम्स के लिए इस दिटर में प्रॉज्टे लिए अप्रे बात शर्मिन्दा हूं एफ प्रॉज्ट प्रॉज्जे अप्रेश पुछने वाले हैं आप तयार कर लिजी है एक तरह देखें आपको मिसिंदिया चुन लिया है आसको बहुत बहुत हुआ प्रहुआ का। And the winner is contestant number 13, wow! Contestant number 13! Thank you. Good evening, Mother Teresa's sacrifice and stardom, what would you like to see both of them and why? What is the definition of beauty according to you? Why? मिस किरन आपकी नजर में इंसानित के माइने क्या होते है इंसान इंसान से लड़ता ही चलाया है और आज भी लड़ रहा है मिस किरन क्या आप हमें बताएंगे कि इंसान से इंसान के नफरत कब और कैसे खत्म होगी इंसान से इंसान से इंसान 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 इं Thank you contestant No. 13 and the next contestant is No. 17 Kiran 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 बेटा Kiran, Kiran मा को तो बता Kiran क्या हुआ मेरे बच्चे Kiran मेरे बच्चे मेरे बच्चे मेरे बच्चे प्लीज अपनी मा की बात तो सुन ये भगवानी लड़की क्या कर रही है अवा हलो प्रशान बिटा कल राज से Kiran ने खुद को कमरे में बंद कर रहा है कि अशना समझाने की कोशिश कर रही हो पर दरवाजा नहीं कोल रही प्लीज पिता जल्दी से चले आओ और उससे संचाओ माजी आप फिक्र मत कीजिए मैं भी पहुँचता हूं ठीक है डोन बरी ठीक है बेटा प्रशानता है किरन जिंदगी में हार जीत तो लगी रहती है जहां एक और कुछ छूटता है वहीं दूसरी और जहां जो मिलना होता है उसकी जमीन खड़ी हो चुकी होती है बेवचा दिमाग खराब करके रखा है एक रूम में बंद कर लिया अपने आपको कम से कम अपनी मा का खयाल तो दिया होता है देखो बैचारी कितनी परिशान है माजी आप लीज बैठिये ना मैं समझा रहा हूं इने बिटा अब तुम ही इसे समझाओ मैं तो समझा समझा के हार गई अब इनको क्या समझाना है सब समझे ने अकल की कमी नहीं है यहां पर हाँ उसे इस्तेमाल करने में कंजूसी बढ़ती ही होता क्यों कलब कह रहा हूं इधर देखो मेरी तरफ करें है और चल्कर तर्यार रहोग मैं तुम्हें कहीं लेकर चलता हूं शायद वह जगा तुम्हें इस वक्त को समझने में मदद करें फिर वादि इस जाए माजी चलो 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 अभी मैं यहां अक्सर आता हूं इन बचों से मुझे बहुत प्यार में तो मिलो इनसे अलो देखवाज में लें तुन से अलो बंटी यहाल है आज़ा बिटा अली इतो किता लंबा हो गया आज़ा यह वी ना बात है अलो बोलो जीजी को वह वाव है अरे बुडिया कि रंट कैसी लगी जगा किरम तुम्हें पता है मैं तुम्हें बच्चों के पीच में क्यों लेकर आया हूं इश्वर ने अधूरा बनाया है शरीर है सांसे हैं धड़कने हैं सब कुछ है मगर फिर भी हमारी तरफ पूरे संपूर्ण नहीं है इन में से कुछ हैं जो पानी का ग्लास तक उठाकर नहीं सकते हैं कुछ है जिनका अपने हाथ पाउं पार यह अंकुष नहीं है लेकिन इन सब में एक बात कॉमन है तुमने इनकी आंखे देखी इनकी आंखों में एक विश्वास है उम्मीद है इन्होंने जिन्दगी की साथ एक रिष्टा बना कर रखा है विश्वास का और यह व छोटी सी मुश्किल पाकर अपना संयम खो दें यह एक कविता है पढ़ना इसे मैंने लिखिए इसे पढ़ने के बाद अगर तुम्हें लगे कि तुम जीवन को थोड़ा और समझ सकी हूँ तो मैं सोचूँ कि कुछ कह पाने वाले शब्दों को सोच पाने की समझ है मुझ म जीवन को हम मित्र बनाएं हर पल उसके साथ पिताएं इसी को समझें इसी को जाने सत्य यही है इसी को माने दूर बहुत है मंजिल तो क्या पकपक पर है मुश्किल तो क्या पाउं में छाले पड़े हैं तो क्या राह में कांटी गड़े हैं तो क्या राहों को हम राह बनाएं जीवन को हम मित्र बनाएं हाई केरन हाव यू मैं ठीक हो तुम कैसी हो बस ठीक हो मैं और क्या चल रहा है किदर थी बहुत दिनों बात मिल रहे हम कुछ ऐसी बहुत बिसी रहने लगे हो आज कल बस थोड़ा सा क्या करें और प्रशान कैसा है वो बिल्कुल ठीक है बिसी इस यूज्वल वैसे कि पुरा अभी समझने का मुझा ही कितना दिया है उसने तुमें कितना जानती हो तुम उसे एनीवे बाहे चीव भाई लो वू स्पीकिंग नहीं आपकोन बोल रहे हैं अ जी नहीं मैं मैं रूबरू प्रोग्राम बंद नहीं करूंगा आपको जो करना आप कर लीजिए कौन है किया बोली मार देंगे हां आप कर लीजिया मैं अपको अपना पता दूँ आप अड्रस लीजिए मेरा हेलो हेलो काट दिया पें ढूंड़ रहा है शायद कौन था प्रशांत होगा कोई जिसे मुझसे नुकसान पहुंचने वाला होगा या आप पहुंचा होगा कभी मगर इस तो नंबर नहाए तुम पॉलीज को कैसे बताओगे ब्लॉक नंबर होगा प्रशांद तुम्हे पुम्हे पुलीज को बताना ज़रूरी है कि किसी ने तुम्हे जानसे मानने की धंकी दहत Ihr Tius растet मैटे इतना सीरिस नहीं है जितनी सीरिस तूम हो रही हो All is well, don't worry किरन नीची सिको है हां तो परिशान साप आप पर हमला किस ने किया होगा कौन थे ये लोग इंस्पेक्टर साथ मैंने कहा ना आप से मैं नहीं जानता वो लोग कौन थे I don't know इन दिनों किसी से कोई प्रॉब्लम किसी बात को लेकर किसी से कोई अनबन हुई हो या तो किसी ने कोई धमकी दी थी इसा कुछ नहीं हो मेरे साथ क्या उस वेहकल का नंबर बता सकते आप मुझे याद नहीं है मुझे अच्छा तो आपको अगर पुलिस को कुछ इंफॉर्म करना हो तो आप बांदरा पुलिस स्टेशन फोन कर सकते हैं और हां यह मेरा काल रखिएगा इसमें मेरा सेल नंबर है डायक्ट आप मुझे कॉंटेट कर सकते हैं थांक्यू ऑफिसर थांक्यू आप अब मिस्टर प्रशांत अब कैसे और नीचे तो बहुत लोग आपका इंतिशार करें अब सिस्टर हर दो घंटे में इंका ब्लड प्रेशर चेक करना प्लीज आप लोग इन्हें हरां मिड़ाम करने दिचिए यस यहां थेखिए थांक्यू पर वक्रशांत मैं यह माल् पुलीस के नहीं जानुत किया क्रिमिनल्स कर नाम पहचान पता होने के बावजूद वह लगिसी मामले में नतीजे तक नहीं पहुंच पाते हैं और यहां बेना नाम वाले केस में कहां फासाता विचारों को प्रशान मुझे तुम्हारी बाते समझ में आती अजीव सी बाते करते हो और अजीव सी बातों का अजीव सा लॉजिक देते हो जब तुम्हें पता है कि कोई है जो तुम सोचो किरंग अगर मेरे साथ ऐसा हुआ होता कि मेरा सेक्योरिटी गार्ड मुझे बचाते बचाते मर जाता तो एक आदमी जो 6,240 रुपे की तंखा पर अपना परिवार पाल रहाता मारा जाता और उसके बाद उसकी मौत के बाद मैं क्या आपने सारे जिंदगी शांते से काट पाता दिया ना अजीब सी बात का अजीब सा लॉजिक अब दोस्ती किया तो जेलो फिर भाही तो कर रही हूं थैंक यू येलो यूस पीलो येलो दवाई लेलो और अब ये पेपर छोड़ो कॉस कर देखो कितना स्ट्रेस क्या चाहरे कि यह जा दौक्तर्का किया ना स्ट्रेस लीने से अज Depay इह थिक अजिशनवा वो कैलक्रिण अजन की एक अजिंसी है उन्हों तूमने अपना comment चैक्पूसदर टना है मतलब अब मुझे तुम्हारे साथ रेना है तुम्हारे काम में हाथ बटाना है मैं आप सबको बता दूं कि आज की मीटिंग बहुत ही कॉन्फिडेंशल और सिक्रेटिव है इसलिए आप लोगों को अफिशली कोई कॉल शीट नहीं दी गई मुझे एक नए प्रोग्राम के लिए कुछ सेलेक्टेट लोगों की टीम तैयार करनी थी और आप लोगों की अच्छी परफॉर्मंसेज देखते हुए आपका चुनाव किया गया है प्लीज सिट डाउन मैं उत्थान नाम से एक नया शोर लांज कर रहा हूँ कॉंसेप्ट चैनल ने अप्रूव कर दिया है वो लोग पूरी तरह से हमारे साथ हैं यह बात तो आप सब समझते हैं कि आजकल की सरकारें सरकार से जुड़े लोग कितने सच्चे हैं कितने इमानदार हैं और कितनी निष्ठा से अपने करतव को निभा रहे हैं आजकल की राजनेता हमारे प्रीर राजनेता अपनी पोजिशन अपने अधिकारों को इस्तिमाल सिर्फ अपने स्वार्थों को पालने के लिए करते हैं जो जहां बैठता है लूटने के तरीके खोजना शुरू कर देता है हमारे राजनेताओं को ना तो जनता के विश्वा और अपने शो के लॉंच के लिए हमें एक बहुत ही दमदार मुव्मेंट में मिल गया है हमारे स्टेट गवर्मेंट के होम मिनिस्टर श्री भावना प्रसाद इल्लीगल कॉंट्राक्ट कर रहे हैं एन राइस के साथ जिसके एवज में उन्हें 40 करोड का कमिशन मिल रहा है यह डील एक होटल में होने वाली है और इस डील को हमें लाइफ शूट करना है मैं आपको पूरा प्लान उस प्लान में किसका क्या रोल है सब बदाऊंगा लेकिन मुझे हर पल हर मुव्मेंट की ख़बर मिलनी चाहिए अंडिस्टूड इस टीम को किरन तल्रेजा लीड करेंगी और आप सबको इन्हें बिना शक या सवाल के सुनना है और वो लोग आ गए ओक क्या हुआ ख़बर मुझे लेकिन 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 है अब बुलिफ्ट में जा रहे हैं गोर्ट सेकंड फ्लोव अब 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 हां सर यहां से निकल चुके हैं और रूम की दरब जा रहे हैं जी फॉलू दम करता हैं जी फॉलूम की दर्वपय की दर्वपय की दिए अब अब झाल झाल ग्रेट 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 ब्राण वोग्रेट ग्रेट काम किया आपने अपने आई सलिट यूव अरे बहु ये टेप तो हमारे लिए रामबान सावित होगा अब भावना प्रसाद के साथ साथ इस सरकार को भी हम पठनी जंगे हैं क्यों चौहान साथ बिलकुल सही का समर्ज है अब अगले एलेक्शन में सरकार को कोई बचा नहीं सकता अब भाजी बिलकुल अपने हाथ में है शावाश परशाद बावी शावाश आएए इसी बात पर गले मिले बैड़ जाएए मैंने कहा ना बैड़ जाएए बैड़ जाएए गले वाले मिलते रहेंगे जल्दी क्या है पहले मैं ये तो फ्लियर कर लूँ कि ये इतना बड़ा काम जो मैंने किया है वो क्यों किया है देखिए मुझे भावना प्रसाद को एक्सपोज करके मीडिया में कोई बड़ा नाम नहीं कमाना है और नाहीं काम मेरे अंदर के किसी दर्द में मुझे से करवाया है कि जनता और देश का पैसा गलत हातों में क्यों जा रहा है जनता और देश मेरे लिए वही है जो आप लोगों के लिए है हाँ हाँ यह काम करके मैंने खून पीने वालों की जमात में शामिल होने का एक अवसर जरूर रूंडा है अगा अगा मेरा तो एक ही सिद्धान थे पियो और पीने दो वाह आपका खुलासा करने का अंदाज बात अच्छा लगा कितना साफ है आपका व्यक्तित्व है एकदम ट्रांसपेरेंट शीशे की तरह हाँ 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 मैं जानता हूं सरकार यूं कि यूं ढेर हो जाएगी लेकिन अब मैं जानना चाहता हूं कि इतना बड़ा काम जो मैंने कि अधिया है जिससे आपकी पार्टी को इतना बड़ा फाइदा होने वाला है इसकी कीमत मुझे क्या मिलीगा इसकी एवद में मुझे क्या मिलेगा मैं जानता को बताना चाहूंगा कि भ्रष्टाचार के खिलाफ यह हमारा पहला कदम है यूं समझे यह एक शुरुआत है यह सिलसिला अब लगातार चलता रहेगा हमारे इस नए प्रोग्राम उत्थान के जरिए भावना प्रसाज जैसे और कई चहरों को हम बेनकाप हाँ तो प्रषान जी पूरे देश में आपके नाम की चर्चा है क्या कहना है आपका देखिए मैंने अपना नाम चमकाने के लिए तो कुछ नहीं किया है मैंने सिर्फ प्रष्टाचार के खिलाफ एक जंग चिड़ी है और मैं चाहता हूं मेरी इस लड़ाई में जनता मेरा प्रष्टाचार से तभी लड़ सकते हैं जब हम सब एक मंच पर साथ आ जाएं ओके मिस्टर प्रशांथ हमारे इस प्रोग्राम में हिस्सा लेने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद धन्यवाद नमस्कार नमस्कार अखिर भावना प्रसाथ की बिजली सरकार पे गिरी और उनकी सरकार मुख के बल गिर पड़ी मैडम ओफिस के बाहर प्रशांथ सर के चाहने वालों कि इतनी भीड जमाए कि हम लोग जवाब देते देते ठक गए ओफ मैम डू यू है नी अदर नमरों प्रशांथ सर जो हमारे पास हो आउट और फ्री चाह रहा है मैडम वो सब इस अधि आखिर लोकमत पार्टी ने प्रशांद भारती को अपने आने वाले चिनाव के लिए अपना केंडिडेट घुशित कर दिया है आगे मुख्य समाचार हेलो बीपल क्या चल रहा है प्रशांथ यहां बैठा हर कोई तुम्हारे स्फैस्ट्रे से खुशने सभी के मन में एक ही सवाल है कि तुमने क्यों किया सर राजनीती की जिस गंदगी के खिलाफ हम लड़ा ही लड़ रहे थे आप उसी का हिस्सा बन गए हमारे नीता राजनीती के चहरे पे लगे हुए एक दाग की तरह है ऐसा आप ही ने कह था और आज सवाल हैं तुम लोगों के मगर यह कितने जायज हैं और कितने नहीं बात इस बारे में करनी है वैसे मैंने पॉलिटिक्स जोइन करके तुम सब को हैराने में डाल दिया नहीं क्योंकि तुम सब ने कभी सोचा ही नहीं था कि राजनीती का विरोध करने वाला प्रशांथ भारती एक दिन खुद राजनीती कि बन जाये गा मैंने राजनीती को गलत कब कहा राजनीती एक विवस्ता है जो हमारे प्रजातंथ में समवयधानिक रूप से कारे करने के लिए मनुनित हुई है हाँ, इसकी घिनौनी और देनी हालत के पीछे कुछ करप लोग responsible है इन लोगों ने इसे शत्रंच का एक खेल बना दिया है अब प्रश्ण ये उड़ता है कि गंदगी की तरफ इशारा करने से कि हमारी जिम्मेदारिये खत्म हो जाती है इस गंदगी को साफ करने के लिए हम क्या कर रहे है कहते हैं कि राजनीती एक ऐसा अखाड़ा है जहां पर सिर्फ जूटे और मकार पहलवान लड़ रहे है सही है, वही लोग लड़ रहे हैं और वही लड़ते रहेंगे क्योंकि यहां कोई सच्चा और इमानदार पहलवान तो अखाड़े मोतरने के लिए तैयार ही नहीं है हम लोग मुद्दा उठा सकते हैं, मगर उस मुद्दे के लिए कर क्या सकते हैं बदलाव लाने की बाते कर सकते हैं, मगर उसके लिए कर क्या सकते हैं बदलने के लिए ख्षमता चाहिए अधिकार चाहिए सत्ता चाहिए मैंने सोचा कि किसी बीमारी को डाइगनोस करने वाली मशीन बनकर क्या होगा इंजेक्शन बनकर बीमार की रगो मुतर ना होगा अगर अब भी आप लोगों के दिलों में कोई शक्या सवाल है कि तो आप मुझे बोल सकते हैं कि मैं अभी इसी वक्त रिजाइन कर देता हूं पॉलिटिक से क्योंकि मेरे लिए आप लोगों के विश्वास से बढ़कर कुछ नहीं है अब आए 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 वाह परशान बाबू वाह बहुत बड़ी आफिस बनाया है मुझे लगता है इतनी कम उमर में आपने बहुत कुछ समेट लिया मैं तो कहता हूं कि कि अगर राजनिती का लड़ू ना भी मिला होता आपको कोई फर्क नहीं पड़ता किरन इनका मूह मिठा के रहा हूं ये लीजिए कि मूह मिठा कीचे आप लीजिए ना कि अच्छा है कि पीड़ा कि सब्सक्राइब बाटिये बाटिये बैठिये ने सब अरे प्रशान बाबू ये कुर्सी आपकी है मुझे बैठने के लिए क्यूं कह रहे हैं अरे आप बैठिये दो सई कि प्रशान बाबू राजनीती में कभी भी किसी को भी अपनी कुर्सी पर बैठने के लिए इलाओ मत्ति क्यूंकि एक बार राजनीती में कोई कुर्सी पर बैठ किया तो फिर उठने का नाम ही ने लेता प्रशान बाबू राजू पहले वो रखो देखे क्या है और इस पोटो को भी साफ करो बहुत बढ़ी है बहुत बढ़ी क्या संभाला हुआ है मैं तो यह कहूंगे कि आप बहुत लग्की है जो किरन जैसी साहकर्मी मिली आप में किरन जी अच्छा वाग्या दीजिए नमस्कार नमस्ते राचु गांदी जी की फोटो बीच में लगाओ अरे नहीं यह तस्वीर आने ही लगेगी अरे प्रशांद बावु ऐसा क्यों कह रहें आप गांधी जी के लिए ऐसी बात कर रहे है हमारे पुझ पिता राष्ट पिता महात्मा गांधी शांती के प्रती अरे यह तो आपमान है उनका गलत बात है प्रशांद जी बिलकुल सही यह तो राष्ट पिता है हमारे एक मिन गांधी जी हमारे लिए आदर्णी है, पूजनी है, राष्ट पिता है, अरे पर गांधी जी की तस्वीर दिवार पर टांगने के लिए नहीं, दिल में बसाने के लिए होती है मैं खुद उनकी बहुत इज़त करता हूँ और उनके सपनों को साकार करना चाहता हूँ उनकी तस्वीर के जगा मैं क्या लगाना चाहता हूँ, आई आपको दिखाता हूँ राजु देना ज़र ये, ये चहरा मुझे काम करने की प्रेड़ना देगा मैं भूख और गरीबी से लड़ूँगा, गांधी जी भी तो यही चाहते थे ना अब आप में से किसे को कुछ कहना है वाह, प्रशांत बाव, वाह, क्या ख्यालात है प्रशांत बावू, इस देवाले में बहुत शक्ति हो, बात कितनी भी बिगड़ जाया, यहां की पुझा अर्चना से समय जाती है और आपके लिए पुझा बहुत जरूरी थी, देखें, मैं आपका दोस्त हूँ, मेरा फर्ज है, मैं आपको समझाओं प्रशांत बावू, गलत कॉंस्ट्यूएंसी से आपको टिकट मिला है, देशाई को वहां पटकना इतना असान नहीं है, पूरी की पूरी बिजनेस कॉम्वनिटी उसके साथ है, वो लोग पैसा पानी की तरह बहाएंगे प्रशांत बावू, देखें, मैं आपको इस विश मैं आप से बात कर रहा हूं, ऐसा नहीं है कि हमारी पार्टी में ऐसे लोग नहीं है, जो पैसा नहीं लगा सकते, वो आप जैसे घोड़े पर कौन पैसा नहीं लगा सकता, वो भी लगाएंगे, लेकिन जो पैसा लगाएगा प्रशांत बावू, उसका क्या, इसे कुछ नक माग में कुछ और है कि नहीं, I mean Kiran, अपना करियर, अपना फ्यूचर, अपना वजूद, सब कुछ बलाकर, देखो Sonia, शायद तुम्हारे एक्स्पीरियंस इसलिए तुम्हारे सोचने का धंग भी अलग है, और इस फार इस प्रशांत इस कंसर्ण, मुझे किसी की अड्वा और अभर उसा है, बाई प्रशांत का प्यार प्रशांत प्रशांत Hai प्रशानत कि यह है निए तूम द्रिंग करे हो शराब पी रही हो तुम मैं जिया आज प्रशान्थ भारते शराब पिरा है कियों कियों पीने की चीज है पी रहा हूं कल तक तो तुम्हारे लिए शराब की कोई एहमियत नहीं थी तुम्ही कहते थे जिंदगी अपने आप में एक नशा है हां कहा था मैंने हां कहा था मैंने लेकिन अब वो नशा उतर चुका है इसलिए पी रहा हूं मैं बैठो यहां जी करता है तमाचे मार मार के चेहरे को लहलुहान कर दूँ खुद के किरन ये पॉलिटिक्स में आने की बात आई कहा से मेरे दिमाग में इतना गलट डिसेशन मैंने कैसे ले लिया क्या हुआ क्या है प्रशांद किरन जूट फरेब और मकारी का जाल बिछावार तरफ कोई क्या है क्या चाहता है क्या बोलता है मेरी समझ में तो बिल्कुल नहीं आ रहा लोगों के दिल में कुछ होर है चेहरे पर कुछ और पागल हो गया हूं मैं सोच सोच कर मगर तुम इतने परिशान क्यू हो बात क्या है कुछ बताओ तो सही नहीं कोई बात नहीं है और आगे कोई बात हो गी भी नहीं नों प्रशांद किरन ऑफ डिसाइड मैं रिजाइन कर दूगा रिजाइन हाँ मैं रिजाइन कर दूँगा प्रशान भारती इस अंटाइमली डेजिगनेशन फ्रम पॉलिटिक्स अब तो मुझे मा को दिये हुए वचन की भी परवान ही उनकी आत्मा ऊपर बैटके अगर मुझे दिकारती है तो दिकारे मा चाहती थी मैं अपने इमानदार पिता की सपनों को पूरा करूं कोशिष की मैंने अपने यसी वचन को निभाने के लिए मैंने पॉलिटिक्स जोइन कर ली, लेकिन पॉलिटिक्स में चार कदम चलेने के बाद मेरी समझ में आ गया है मैं आगे एक भी कदम नहीं ले सकता हूं अरे कुछ करना ही नहीं मुझे मैं जैसा था जहां था ठीक था और अब मुझे किसी चीज की परवानी है प्रशान तुम जैसा सुल्जा और समझतार इंसान ऐसी बाते कर रहा है अरे तुम तो दूसरों को मुश्किलों से निकालने का रास्ता दिखाते हो फिर तुमारे सामन मेरी इज़्जत की धरोवर पर कोई आख गड़ाए मुझसे बरदाश्ट नहीं होगा मैं बरदाश्ट करूंगा ही नहीं पास प्रशांद है किरन मुझसे मुझसे प्रशांद भारती से कहा जा रहा है कि चौधरी की क्लब वाली पार्टी में तुम्हें अपने साथ लेकर ज इतनी सी बात के लिए प्रशांद तुम इतना परेशान होगे कि तुमने शराब पी ली और अगर वो चाहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ आओं तो इसमें बड़ी बात क्या है लोग हमारे रिष्टे के बारे में जानते हैं प्रशांद मैं तुम्हें उन्हीं लोगों से नहीं बात नहीं है और है कि बैठो है कि प्रशांद मैंने तुम्हें अपना विश्वास बनाया है तुम मुझे अपनी कमजोरी मत बन्ने दो और मुझे लेकर तुम्हारे मन में कोई डर नहीं होना चाहिए प्रशांद और वैसे भी मैं आइस बॉक्स में पढ़ाओ और व हुआ हुआ है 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 हमार मैं पौँछ रहा हूं तुम कित्ते बज़े पूचोगे अच्छा ये चौदरी आतमी का साथ है मैं बहुत कंफ्यूज क्या पहनू तो प्लीस हैल्प मी एक मिनिट वह करना कुछ भी पहन लो मैं क्या बताऊ बदा प्लीस एक सिकन होड़ कर मिलता हुए यह पहन लो ना लोसे यह ब्रेस क्या हुआ अधिसको है ४िरटेस को गष्टेस को तो कुछ मैं पहनूंगी तो थे कुछ दिद धिकिय क्या America कुछ नहीं? यह पर रषा कुछ हो गया गी पता ही नी ही चला क्या हुआ अजै करने कि भी नशैना कि भी कि आफुड का बसलोगी विएस सच पताओ कैसे लग रिप एक भी रेर्टा प्राइन टीम बहुता है अभी साढ़े दस रज बजे अरे पहले बता अच्छा अच्छा मैं देखता हूँ क्या हुआ अरे वो मेरे केस था चैनल से जुड़ा हूआ अब वो मीटिंग उसकी बैंगलोर में जाना पड़ेगा मुझे अन्यूवे पाटी में तो चलते हैं सब्सक्राइब कम-कम-कम अब तो चौधरी साब को जानते ही हैं अफकोस अच्छा ना सब्सक्राइब मिस्स किरन हां किरन कहा हूं तुम अभी मैंने पूछा इस वक्त कहा हो तुम अच्छा घर पहुंचो अभी हाँ इसी वक्त मैं सुबा की फ्लाइट से घर आ गया हूं इंतिजार कर रहा हूं तुम्हारा पहुंचो पाटी कैसी लगी अच्छी थी पाटी में लोग कैसे लगे अच्छी थे चौदरी साब कैसे लगे अच्छी थे और चौदरी साब को तुम क्या समझती हो दिमाग से कुंद में कुछ समझ नहीं सकता कुछ महसूस नहीं कर सकता मैं समझना चाहता हूं पाटी में हुआ क्या है तुमने किया क्या है पाटी में ऐसी के तुम्हारी खास मुलाकात हुई चौदरी से क्यों एलेक्शन में मेरी क्यों दे रहे हो उस वक्त उस माहौल में उन लोगों के बीच जब तुमने मुझे अकेला शोड़ा था तब क्यों नहीं सोचा तुमने कुछ मैं तुम्हें छोड़के गया था क्योंकि मुझे तुम पर भरोसा था प्रशांत में तुम्हारा भरोसा नहीं तोड़ रही थी हाँ फिर वक्त हालाज जैसे बनते गए मैं वैसा करती गए और उस वक्त सबकी बातों से बहुत साफ था कि चौद्री साब की मदद की बिना तुम एलेक्शन नहीं जीत पाओ गई कुछ श्राप की नर्शी का दोश था और ठुछा तुम्हारा प्यार प्रशांत उस वक्त मुझे तुछ लोगात हुए और носक नहीं दिखाई दिरह था जिन्दगी नहीं दकी उसवक्त मैं कि तुमनें कैसे सोच लिया कि तुमेरे प्यार तुमारे विश्वास से बढ़कर मेरे लिया करियर सा इस need तुम्हारे मां की बारे में मां मर चुकिए मेरी उसकी आत्मा ब्रह्मान में लीन हो चुकिए तुम हो तो सपने मेरा जमीर जंदा है कि तुम से बढ़कर मेरे लिए मेरा फ्यूचर करीयर कैसे हो सकता है भला एक बार तो थोचा होता है आप सॉरी प्रशंथ तुमने मुझे इतना नीचे गिरा दिया है ना कि मैं लोगों की नजरों में भले ही इतना उपर उड़ जाओं अपनी नजरों में तो कभी निवड़ पाऊंगा मैं जाओंगा मैं भी नजरों मैं तो जाओंगा ऋीचा क मैं अश। कर दो चाओंगा है है दो कि तो कि झालो कोर फ। कर दो है कि एर ठाटल के दो कि वर्ड़ के है कि अज़ एक प्रश्ट प्रश्थ प्रश्थ रिस्ते ने एक नया मोड लिया है क्या मतलब है किस वाट है अरे बाबा मुझे मीटिंग में पहुंचना मैं पहले ही बहुत लेट हो गया हूं इतना यह टाइम ने मेरे बच गश्वक करने का प्रशांथ किया तुम मेरी बात सुन रहे हो अच्छा हां बोलो बोलो आम प्रेगनिट कि मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूं कि प्रशांथ यूदे है कि हलो कि क्या कहना चाहते हो तुम नहीं तुम यह कहना चाहते हो कि हम जैसों कि अपनी जिंदगी अपनी खुशी कोई माइने नहीं रखती है है अरे तो मैं कॉंसे आसमान पे बैठ के हूं यह जमीन पर मीडिया मीडिया अरे तो हम जैसों को क्या सांस लेने के लिए भी मीडिया की फिमिश्ले नहीं पडेगी नहीं देखो औरून मैंग्ग्र डिसेशन लेना था ले लिया है अब मुझे किसी बात की परवाण बात बात क्या है प्रशान? क्या हुआ है? वो, कुछ नहीं, मेरा एक दिल्ली का दोस्त है, अरुन, जॉनलिस्ट है तेहो किरंट क्या है ना, मैं अपने करीयर के लिए इस बच्चे की बली नहीं दे सकता हूँ ये बच्चा हमारी जिंदगी है, हमारे प्यार के निशानी है मगर प्रॉब्लम क्या है प्रशान्थ? मैंने अरुन से कह दिया था कि हम लोग शादी करने वाले हैं अब उसका कहना ये है कि इस न्यूस से मीडिया के कान ख़ड़े हो सकते हैं वो लोग सुंख सकते हैं कि हम लोग अचानक शादी इसलिए कर रहे हैं क्योंकि तुम शादी से पहले प्रेग्नेंट हो उसका कहना है कि इस ख़बर से मेरी इमेज को नुकसान पहुंच सकता है, मेरे करियर को नुकसान पहुंच सकता है मैं एलेक्शन में हार सकता हूं मैंने भी उससे कह दिया जो होना है हो जाए भाड़ में जाए जिन्दगी से बढ़के कुछ होता है क्या अरुन जो कह रहा है ठीक ही तो कह रहा है और मीडिया की पावर को तो तुम अच्छी था नहीं जानते हो हमारी सारी मेहनत पर पानी फिर जाएगा सब कुछ पिकड़ जाएगा प्रशांद और मैं सब कुछ देख सकती हूं तो में हार तो यह नहीं देख सकती हरे तो मैं क्या करूं यह कि दो गूला है कि वह सबलेव को मारे गिए पूचरा जानते हैं पूला जानता हूं ने नियर्स्ट केंडिडेट राजेंदर देसाई से 40,000 वोटों से जीच चुके हैं अब दन्यवार्ण व और रखो और वार्ण चाहन साब की अधर्य जीट हमारी अपनी जीत नहीं है यह जीत हमारी एक्ता की हमारे संगठन की और हमारे उसूलों की हमारे पार्टी के हर छोटे बड़े कार्यकरता की निष्ठा और उनकी कर्मठता का परणाम है एतनी बड़ी और आज के इस मौके पर सिंग साब तो मेरी बेटी को जानते हैं लेकिन आप सबसे भी में मिलवाना चाहता हूं कि अरे निया बेटा वहां क्या कर रही है कि यहां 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 तो देखबाल करने के लिए वेटर्स है ना दाड़ी कुछ वेटर्स ऐसे हैं जिन पर स्पेशल ध्यान देना पड़ रहा है देखा चाहान साब एक ही बात से बता दिया आपकी बेटी है कुछ रो बेटी कैसी हो ठीक हूं बेटी तो मैं मेरे कुछ दोस् और यह महिला संगठन की अध्यक्षा सुशमाजी और यह हैं हमारी बेटी साहिवा भाइ दुन्या में किसी भी बड़े संगठन या किसी भी बड़े अधिकारी से मैं लड़ सकता हूं जड़े करने मिवाम किसी बड़े वकील को मात दे सकते हैं for already अलब धुए अधिकार- वह इनके फर्मान के आगे हम अपील करने की हिम्मत ही नहीं कर सकते हैं दाड़ी आप बोलते हैं न तो बस बोलते ही रहते हैं अभी ये सोलन की साफ अरे बहतरीन कुंडली लिये का जन्में है ये एक बहुत बड़े पूंजी पती की लड़की की मांग में सिंदूर भरकर इन्होंने अपनी लाइफ बना ली और दहेज में मिली राजिसवा की सदस्ता क्या बात है और फिर हमारी पार्टी जुड़ गए और जीत गए एलेक्शन और अब सुबह ही आगया सब काम हो गया तो मैं मिस्टर परशांद कैसे हैं बस बढ़ियो कैसे हैं प्रताब जी यह बस ठीक हूँ खाना वोना हुआ अभी कहां सब आप पार्टी के इतने सेनियर लीडर है अगर आप शुरू नहीं करेंग तो कौन करेंगा चलिए शुरू कीजिए चलिए आप लोग भी जोह हं सब आप पर शांद से बात कीजिए मैं भी आया विल्कुल बिल्कुल ऑवी तो यह सो प्रशांद बस बढ़ियो तो मेरी बेटी से नहीं मिले हो यह मेरी बेटी नेहा प्रशांद भरती है तर आपको फोन है अच्छा एक शीज स्मय आपको अपना परीचे देनी की जुरूत नहीं थी आपको कौन नहीं जानता मेंबर्शिप ले जब पापा ने आपका नाम लिया था तो मैंने आपको 100 मांक्स दिये थे अरे वाँ यह तो आपने मुझ पर अंजाने में ऐसान कर दिया जी नहीं यह आपकी अपनी काबिलत और पहचान की वजये से हुआ है मीज्टा मेरे कर आपने अपनी अलग पहचान जो बनाई है और यह तो आपका मतलब है विस्की रम वगारा जी नहीं मुझे शौक नहीं है वैसे भी नहीं मेरा मानना है कि जिंदेगी में अपने आप इतना नशा है जिसने मैं भरपूर एंज मंजिल पानी के लिए हमें किसी करोड़पती की बेटी से शादी कर लेनी चाहिए और मंजिल जैब मेरा के लिनी चाहिए किरन तुम खुद समझदार हो जिन्दगी में अपना अच्छा बुरा खुद सोच सकती हो लेकिन बेटा मैं अभी तो एक माँ हूं और तुम्हारे लिए फिकर मंद होना मेरा भी जायज है अब तुम प्रशांत के साथ रहने लग गई हो इसलिए मेरे ख्याल से अब तुम्हें प्रशांत से अपनी शादी की बात कर लेनी चाहिए माँ अब खामका परिशान हो रही हो हम शादी कर लेंगे एक बार कमेंट बने तो और प्रशांत की पोजिशन क्लियर हो जाए उफ इलेक्शन गवर्मेंट पोजिशन जिंदगी में इन फैसलों से बढ़कर और भी तो कुछ होता है लोग मुझसे तुम्हारे रिष्टे के सवाल करते हैं जवाब तो मुझे देना पड़ता है बिटा ऐसे मामले में ज्यादा लापरवा ही ठीक नहीं है मां मैं प्रशान से बात करूंगे क्या सोच रही हो किर्ण हम प्रशान हम दोनों शादी कब कर रहे कि अब तो इलेक्शन भी हो गई है तुम जीत पी चुकी हो और जहां इतना सब कुछ ठीक हो रहा है आगे जागे भी सब कुछ अच्छा ही होगा ना चलो उठो यह लाद साडी पहन लो हम अभी शादी करेंगे रिषान यह कमान केट रड़ी हेलो हां मैं घंटे में लाल चौक वाले नारायन मंदिर पहुंच रहा हूं तुम एक पंडित को लेकर वहां पहुंचो हम शादी कर रहे हैं हां हां प्रशान्थ गेट रड़ी एक चलो उठो बस बहुत हो गया ख़तम करेंगे ड्रामा हम शादी कप कर रहे हैं हम शादी कप कर रहे हैं कान पग्गा सुन सुन के मैंने भी डिसाइड कर लिया है मंगल सुत्र पहनो सिंदूर डालो चैप्टर क्लोज प्रशान्थ मेरा मतलब यह नहीं था कि देखो यहां पार्टी की पॉलिटिक्स सबग्रा मेरी लीवहाद मुश्किल Kiran कौन गले मिल रहा है कौन गला काट रहा है मेरी समझने तो कुछ नहीं आ रहा ऊपर है प्रशन मुझे मुझे मालूम नहीं था कि तुम्हारी पार्टी में इतनी मुश्किले चल रही है कि मुझे माफ कर दो शायद मैंने गलत वक्त पर नहीं ठीक है मैं सॉरी मैं भी शायद गुस्ते में कुछ जादा बोल गया कि कॉफी पीओगी हाँ प्रशान बोलो सर्व वो समर्जीत सिंग से पार्टी के वर्किंग पॉलिशी के बारे में डिसकस हुआ था वो राइट अप मैंने तैयार कर लिया है आपको मिलकर दिखाना था ठीक है कुछ देर के लिए मुझे डिस्टर्ब मत करना प्रशान ये फाइल मैंने देख लिए बहुत अच्छा लगा मुझे इसमें से कुछ पॉइंट्स मुझे बहुत पसंद रहे हैं ये यूथ को एट्रेक करने के लिए जिस पैकेज की तुमने बात की है ना बहुत अच्छा लगा मुझे थैंक यू अलो है हाव बेटा आ हाहा हा कल जरूर आउंगा मैं तो दिमाग से निकल गया शाइद पीये को भी लिखाना भूल गया हूं मैं रिली सॉरी बेटा लेकिन कल तुमारे शो में नहीं पहुंच पाऊंगा मैं बेटा मेरी एक बहुत जरूरी मीटिंग है दिल्ली में आई केनाट मिस्ट मीटिंग आई नो आई नो लेकिन मेरा अच्छा बेटा अपने बाब की भूलने की आदर भी जानता है और उनकी जिम्मेदारियां भी समझता है है ना हलो हलो क्या हुआ बेटा प्लीज बेटा डूंट माइंड अगली बार मैं ख्याल रखूंगा ओके कि बेटा कि वैसे यह राजनितिक जीवन भी कितना उल्चा हुआ है आदमी अपने व्यक्तिक जीवन से भी बिल्कुल कट जाता है नहां एक बहुत अच्छी क्लासिकल दांसर है ओ कैंसर पीडित बच्चों के लिए वह चैरिटी शो कर रही है ऐसे चीफ गेस्ट मुझे व उठाने पड़ेंगे वैसे शादी वादी कब कर रहे हैं तुम कोई लड़की समझ माई है जी एक समझ माई ही तो है लेट्सी मेह जी अंदर आ सकता हूं अरे तरशांची आप आई ना यह आपके लिए है थांक्यू आज का प्रोग्रम अगर मिस हो जाता तो एक बहुत नहीं नहीं मैं कोई बहुत बड़ी कलाकर नहीं हूं बस तालीम ले रही है देखिए संगीत थोड़ा बहुत मैं भी समझता हूं आपकी परफॉमेंस को देखकर यह समझपाना मुश्किल था कि तबले की थाप पर आपके कदम चल रहे हैं या आपके कदमों के इसारे पर बस पस आप तो कुछ जादा ही बोल रहे हैं देखिए यह एक सच्छे कलाकार का बड़पन है कलम के हतियार को लेकर राजनीती में आया मैं तो एक छोटा सादमी हूं अगर आपकी कलाने मुझे चुआ है तो इसमें जरूर कोई गहराई होगी यह मेरा कार्ड है आप रख कभी मन करें तो फोन कीजिएगा चलता हूं बाई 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 है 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 हलो है अरे नेहा जी कहिए कैसे याद किया अरे आपने कैसे जान लिया देखिए कुछ लोगों की आवाद इतनी खुबसूरत होती है कि एक बार इंसान सुन ले तो बुला नहीं सकता और कुछ लोगों के चेहरे एसे होते हैं कि एक बार देख लिया जाए तो आप में तो तोनों का संगा है पर सवाल है कि आपकी उम्ज्यों ने मेरा नंबर कैसे डैल कर दिया है एक सगंद मूरती है है हलो हाई प्रिशान कैसे हो आज हम डेनर पर काहान जा रहे हैं वह मेरी जरूरी मीटिंग निकले गए, तुम कर लो देनर, ठीक है? यह अचानक कॉनसी मीटिंग आगे? अब आगे एक मीटिंग, तुम जानती हो काम कैसे होता है, यह अचान, सुरू, मैं अभी फोन पर किसी से जरूरी बात कर रहा हूं, तुमसे बात में बात करता हूं, ओके? नहीं परशान्त, मैं तुम्हारा इंतिसार करूँगी हाँ, निया जी, कहिए, कैसे याद किया, बस यूही, अच्छा यूही, चलिए आपके यूही को एक मीनिंग दे देते हैं, कल दो पहर में आपका लंच का कर प्रोग्राम है, ठीक है, तो आप लंच मेरे साथ कर रही है, लंच पर? जीवन को हम मित्र बनाएं, हर पल उसके साथ विताएं, इसी को समझे, इसी को जाने, सत्य यही है, इसको माने, हाथ में है जो वो पल अपना, गुजर गया जो वो था सपना, जो सपना था उसे भुलाएं, जीवन को हम मित्र बनाएं, वा, कितनी गयराई है इस कविता ने, इस कविता का हर लफ्स, हर लाइन, जिन्दगी को समझने के कई रास्ते खूलती है, किस ने लिखिये यह कविता, प्रशान ने, तैड़ी, प्रशान खुद भी इस कविता की तरह ही है, सिर्फ दो बार मिली हूँ, लेकिन ऐसा लगता है, जैसे बहुत पुरानी दोस्ती है, तब यह बताओ, किस प्रशान रुपी कविता का तुम पर कितना आफर हुआ है, क्या इतना आफर हुआ है, कि एक बाप की ऐसे से मुझे सोचना पड़े, दाड़ी, पहले मुझे तो सोचने दीचे, हाँ, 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 निहा, वो तुम्हारे वो पब्रिश्र का पता मिल गया है, वो किताब तुम्हें मिल जाएगी, ओके, ओके बाए, यह निहा चौहान साब की बेटी है, हाँ, कौन सी किताब चाहिए उसे, वो डॉक्टर जकारिय के लिखी हुई, दे हिस्ट्री ओफ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक, और उसने तुम्हें ही क्यों चुना, यह किताब तलाश ने, हाँ, प्यार हो गया उसे मुझसे, दीवानी हो गई है मेरी, मुझसे बात करने के लिए बहाने तलाशती रहती है, यही सब आया था ने तुम्हारे दिमाग में, तुम लड़कियों का भी ना बस, अरे बाबा, पार्टी प्रेजिडेंट की लड़की है, उनके घर में मेरा आना जाना है, कहीं मेरे मुझसे निकल गया होगा कि संगीत की थोड़ी बहुत समझ मैं भी रखता हूं, तो उसने काम बता दिया, मैंने कहा चलो कर देते हैं, तो में सोलजन से निकलो, चलो जूस प्यो, और मशूर पत्रकार प्रेशांद भारती ने इन्फॉमेशन और ब्राद्कास्टिंग मिनिस्टर के रूप में आज शपत गरहन की, आज लव दिवाली, एंजोई, या, देफिनिशी, आज शपत्रकार की लिवट, मैं आज रवी, रवी बोलो, मैं यह पूछ था कि अष्यल गर पहुंचे क्या? नहीं, एक्चली मैं उनका काफी देर से फोन ट्राय कर रहा हूं लगी नहीं रहा है पता नहीं इतने फोन आ रहे है और खुद का फोन ओफ कर के रखा है मैम जैसी वह पहुंचे थे उनसे कहिए गा कि हम लोग उफिस में उनका वेट कर रहे है अच्छा ठीक है प्रशान भारती के यहां से बोल रहे हूं क्या वहां है प्रशान सर जी हां एक मिनिट देते हूं जो... प्रशान दूर रहो आगा चाल से प्रशान की प्रशान की मेटेभा प्रश पोजाए लोलीवहां तैप आपका फोन है ताइक यू हलो पर शाथ मैं कब से तुम्हारा पूजा पर इंतिजार कर रही हूं तुम वहां क्या कर रहे हो अरे चौहां साथ के घर आना पड़ा उन्होंने कुछ इस तरह का कि मैं नहीं कर पाया तुम घर का बारे हो मुझे थोड़ी देर हो जाएगी अब यहां आया हूं तो एक दो हाथ ताश के खेलने पड़ेंगे ना ठीक है प्रशांत तुम खेल लो जब खेल खत्म हो जाए तो घर आ जाना मैं तुम्हारा इंतजार कर रही हूं अच्छा ठीक है कांता भाई फोन अच्छा ड्राइब नारंग बोल रहा हूं वेरा यू अपे दो दिन से मैंसे चोड़ रहा हूं कॉल बैक क्यों नहीं कर रहा हूं पेटा ये दिवाली तो तेरे लिए डबल खुशियां ले आई अच्छा ड्राइब डाला तूने निया पर हां कुझे बता है साले तु किर अच्छा करते हैं क्या हुआ कि क्या हुआ कि अंधेरी में क्यों बैठी हो हां कि I'm sorry darling मैंने तुम्हें इंतिजार करवाया क्या करूं सिचुएशन यू कुछ ऐसी थी वो चौहन सापको में मना ही निकर पाया है है फी दिवाली माइलब वैसे इस लाल साड़ी में बहुत खुबसूरत लग रही हो तुम अच्छा तो आखिर अपनी जात पर उतर ही आए यह वो तुम्हारे कॉंटिस को लेकर मैंने बहुत बाते सुना इसे इसलिए और अब जानता है मेरा बुछ बिगार नहीं सकता मैं पावर में हूँ तो यह लुए ड्राम रचा है है इन्होंने जाता है नेहा को लेकर तुमने मुझes में को जहआओ कोई को सि हो कोई मेरी में घचलाव ओ अ दूर पड़ी है मंजल तो क्या पमधूल तो क्या मजिल जीवण को मित्र बनाए प्रशंद आपको भी स्कविता की तरह ही है अभी भी कुछ कहने है तुम्हें अब तुम यह कहोगे कि प्रदीप नारंग ने तुम्हारे खिलाफ साजिस रची थी उसमें निया का भी हाथ था जूट बोलने का एक और मौका किरन देखो नहीं प्रशंद कुछ नहीं दिखा पाओगे तुम बहुत कुछ देख चुकी हूं मैं और बहुत कुछ दिखा चुके हो तुम बहुत बड़ा एक्सपीरेंस दिया है तुमने मुझे अगर तुम ना मिलते न तो मुझे कभी बतान सूरत और डीसिंट चेहरे के पीछे क्या चेहरा निकल कर आया है प्रशान भारती मीडिया वर्ड में एक जगमगाता हुआ नाम कि देश और समात से भ्रष्टाचार और जूट मिटाने का संकल्प लियो है एक साहसी सच्चा और समझदार पत्रकार लोगों के दिलों में ए आप लिये हुए शैतान शिपा हुआ है वो शैतान जो बड़े से बड़ा शैतान को भी शोटा दिखा दे किरम शटाप लिए इस नाम की किताब को तुमने बहुत ही बेरहमी से जला कर राक कर दिया है कुछ नहीं छोड़ा प्रशान कुछ नहीं मैं जब से तुमें मिली मैंने एक पल नहीं सोचा तुमने जब जो जैसा चाहा मैंने वैसा किया और मैंने भी पागलों की तरह होने दिया मैं तुम्हारी भावनाओं की गदर करती रही और तुमने मेरी भावनाओं को कुचल दिया अरे मैंने तो तुम्हें विश्वास दिया और तुमने मुझे दोका एक-एक करके सब कुछ चीन लिया मुझसे और जब तक मैं समझ पाई तब तक इस जिंदगी की इमारत को तुमने विश्वास खात की बारूत से बर्बाद कर दिया था प्रशान यह सब कुछ तुमने पूरी स्कीम पूरी प्लानिंग के साथ किया सबसे पहले तुमने मुझसे मेरा करियर चीना फिर मुझे मेरे मकसद से हटाया क्योंकि तुम्हें अपना मकसद पूरा करने के लिए मेरा इस्तमाल करना था उचाई तक पहुंचने के लिए तुम्हें एक स तसलियत का पता चलेगा तो उस पर क्या गुज़रेगी प्रशान तुमने मुझसे सब कुछ चीन लिया प्रशान सब कुछ मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट मेरा क्यारेक्टर मेरा करियर यहां तक कि मुझसे माँ बनने का सुख भी मुझे पूरी तरह बरबाद करके अब तुम मेरी स्कीम में था इन फैक्ट जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा था तभी यह प्लैन मेरे दिमाग में बैट किया था कि मुझे यहां तक पहुंचाने में तुम्हारा बहुत बड़ा हाथ है लेकिन अब मैं यह भी मानता हूं कि मेरा इंट्रेस्ट तुम्हें अब रहा नहीं क्योंकि आप मेरी नजर जिस उचाई पर है वहां तक पहुंचने के लिए नेहा को शड़ी बनना पड़ेगा समझना है कुछ और सुनना चाहती हूं कुछ और मैं ऐसा ही हूं प्यार विश्वास रिष्टे फीलिंग्स यह सब वर्ड्स मेरी डिक्शनरी में नहीं है मेरे लिए इन लफजों के कोई माइने नहीं है मेरे लिए जिन लफजों के माइने है वह मकसद पावा पैसा और संकल्प पालने वाले को मैंने एक सरकारी अस्पताल में एक बोतल भ्रू को उसके लिए तरस्त वे देखा है और उस शक्स के जिंदगी के लिए उसकी पत्नी को लोग के सामने भीक मांगते भी देखा है कि सत्यप्रकाश भारती है मेरा बाप कांधी पुद्ध और परभांच के अदर्शों को तक्या के नीचे रखकर सोता था वो सारे संसार्ग दुख को अपना दुख समझता था वो एक अभिशाप की तरह बंद गया था वो मेरी मा के पल्लू से किरन तुम नहीं जानती है जरूरत भूक तंगी गरीबी इन सब में आखे खुली है मैंने मेरा पूरा बच्पन रोते रोते गुजरा है और बहुत बहुत दुख उठा है मेरी माने देखो मेरा बाप एक ऐसा शक्स था जो अपने लिए जिया और अपने लिए ही मर गया उसने कभी बाप बनकर पेटे के मन में नहीं जाका और नहीं कभी पती बनकर अपनी पत्नी के आँखों के दर्द को पढ़ा हाँ हूं मैं ऐसा क्योंकि मुझे अपने बाप जैसा नही दर्द नहीं था क्योंकि वो मेरे लिए कभी जीवीत ही नहीं थे उनकी चिता को आग देकर मुझे बहुत संतोष मिला बहुत चैन मिला मुझे क्योंकि मैं उनके साथ सच्चाई इमान उसूल आदर्श ये सब भी जलाया था अपने बाप के साथ साथ इन सब को भी राक कर दिया था मैंने मगर अब मुझे कोफत हो रही है नफरत हो रही है अपने आप से मैं मानता हूँ मैं गलत हूँ मुझे दर्द किसी और न दिया और मैं घाव किसी और को दे रहा हूँ कल तुम थी, आज निहा है, कल कोई और होगी, कहां जाकर रुखूंगा मैं, क्या पाना चाहता हूँ, कितना पाना चाहता हूँ, और सब मिल जाने पर क्या मेरी जिंदगी आसान हो जाएगी? किरन, मैं गुनेगार हूं तुम्हारा और ऐसा गुना जिसके लिए जितनी सजा मेले कम है मेरा केस ना तो किसी अदालत में जाएगा नहीं इस पर दो वकीलों में जिरह होगी और नहीं कोई जज फैसला सुनाएगा इस केस का फैसला मैं अभी ही कर देता हूं अगर कभी बताय होता आज हम इस हाल में नहीं होते है ना मेरा दिल दुखता और ना तुम्हें अपने आप से नफरत होती जो बिगर गया सो बिगर गया उसके बार में कुछ नहीं कर सकते लेकिन आगे जो बिगर सकता है उसे तो बचा सकते हैं कल को भुला कर भी जिया जा सकता है परशान्त I'm sorry Kiran कल को बिगर टुम्हें हम लोग शादी कर ले क्या हुआ क्या हो रहा है किरन अरे तुम कॉफी बना रही हो हाँ मैंने कॉफी बनानी सीख ली करन कुछ दिनों के लिए मैं बाहर जाना चाहता हूं इस शेहर की इमारते शड़के चेहरे सब भूलना चाहता हूं तो चलो चलते हैं कहां जाना चाहोगी हमार वक्त मेरी पसंद की जगा पर जाते हैं इस पार जहां तुम चाहो अच्छा ठीक है आओ बाहर बैठके कॉफी पीते हैं इस अब जाना आओ पर एक आओ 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 यह किसी जगह प्रिशान दरू नहीं बढ़िया जगह एंग आओ चलो कल सुबा हम लोग मंदिर में शादी कर लेंगे ओके यह पार्सियों का एक बंगला है जिसे इनोंने गेस्ट आूज में कनवर्ट किया है मैं आकसर आता रहता हूं मगर तुम मुझे यहां क्यों लेकर आयो प्रशान अरे बाबा यह जगह जो है ना मंदिर के नजदीक है इसलिए लेकर आया हूं एक्स्क्यूज में कोई है अंकल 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 अंपलन आल मिलो अंपली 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 गाड़े में कुछ लगे बज़ा देंगे प्लीज अभी बज़ाता हूं तेंक यू किरन एक और खुटा कहां वहां प्रशांद अरब बाबल मरा अंकल के हाथ के चिकन की क्या बात है कमाल है फिर अंकल पता नहीं कहां कहां से चले आते हैं वाकि बहुत सुआध है सोच समच के खाना कहीं ऐसा नहों कि सुब आखी न खुले किरन सो जाओ सुबह मंदिर जाना है हाँ कल सुबह मंदिर जाना है ओ गौड इसका मतलब जल्दी उठना पड़ेगा हाँ देड़ दो घंटे लगेंगे पहुंशने में क्यों हम लोग पैदल थोड़ी ना जा रहे हम तो घोड़े पे जाएंगे घोड़े नहीं जाते वहां पर क्यों सब लोग पैदल जाते हैं क्या मेरा मतलब है कम भाई जाते हैं दरौट एकर उसमंदिर को देखोगी तो अपने सारी तखलीफे भूल जाओगी अच्छा हम सोजाओ अब गुद नाइट गुद नाइट किरन तल्रेजा डाइज इन एक्सिदेंट किरन तल्रेजा एक हाथसा प्रशांत और अब कितना दूर है हाँ थोड़ा दूर तो है इस बार रास्ता कुछ जादे खराब है अगर तुम्हें चल्ले में प्रब्लम हो रही है तो उस तरफ से को रस्ता है पर वह बहुत लंबा नहीं ठीक है जब तक तुम साथ हो रास्ता कैसा भी हो कच जाएगा केर्फुल हाँ आओ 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 इसलिफरी है जमा करको पाऊ हाँ आगे बस आगे किरन देखो वो रहा मंदिर मैंने कहा तान ऐसे देखने के बाद तुम सब भूल जाओगी आओ किरन आओ थांक यू वाव बहुत अच्छी जगा पर लेकर आओ प्रशाद किरन तलुईजा एक हाथसा हाँ प्रशाद वाकी बहुत खूब सूरत है यह जगे प्रशाद हम बहुत उंचाई पर है मेरा दिल घवरा रहा है प्लीज मुझे अपना हाथ दो किरन तुमने हाथ नहीं अपनी मौत मांगी है प्रशाद प्रशाद मुझे चक्कर आ रहे है क्या हुआ क्या हुआ क्या प्रशाद प्रशाद मुझे खड़ाने हुआ जा रहा है क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ प्यार विश्वास विष्टेश फीलिंग्स यह सब वर्ड्स मेरे डिक्स्टरी मने नहीं मेरे लिए इन लफ्सों के कोई माइन नहीं है हां मेरे लिए जिन लख्जों के माइने है वह है मकसद, पावा, पैसा मैं यह भी मानता हूँ कि मेरा इंटर्स तुम्हें अब रहा नहीं प्रशांथ बहुत पहले तुम्हें शांथ हो जाना चाहिए था जाने माने पत्रकार और कर्मत राजनेतिग्य प्रशांथ भारती की दुरगटना में मृत्य हो गई है यह दुरगटना पंच गेनी से बारा किलोमेटर की दूरी पर हुई है इस दुखत हाथ से की जानकारी हम आपको लगातार देते रहेंगे आगे खेल समाचार किरन जी प्रशांद भारती की मौत से सबको समवेद नाय है और आप आप तो उनके बहुत नस्दीक रह चुकी है आप उनके विशेष्टाओं के बारे में क्या कहना चाहेंगी विशेष्टाएं एक हो तो बताओं वो कुशल थे काम्याब थे प्रतिवाशाली थे मगर इन सबसे ऊपर उठकर वे बहुत अच्छे इंसान थे बहुत प्यार था उनके दिल में लोगों के लिए खासकर कि औरतों के लिए और्टों के लिए बहुत समान था उनके दिल में किरन जी अब आप उनके मकसद और सपनों को किस सरा आगे बढ़ाएंगी क्या सोचा ह अपने इस धर्ती पर ऐसे हजारों लाखों प्रशान्त होंगे जिनके अंदर ऐसे ही सपने पल रहे होंगे और मेरी जिन्दगी का मकसद ये है कि प्रशान जैसे लोगों को धूंडना और उन्हें कि उनकी मंजिल उनके मकसद तक पहुंचाने में उनकी मदद करना और मुझे विश्वास है कि इस सफर में मैं अकेली चली तो हूं लेकिन आगे जाके कई किर्म मेरे साथ होंगी